दर्शकों को बता दें, यह जो तस्वीरें वो देख रहे हैं, पृधान मंत्री नरेंदर मोधी इस वाक्त पहुँच चुके हैं, बीजेपी के मुख्याले के सामने, जिस भवन की बात कह रहे थे, अमारे समधा शलेंदर बता रहे थे, केंदरी कारेले के विस्तार का लोकार प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी पहुंच चुके हैं और आज के लिए ये बहुत बड़ा दिन है बीजेपी के लिए बीजेपी के राश्ट्रे अध्यक्ष जेपी नडड़ा मौझूद है प्रदान मंत्री का स्वागत करने के लिए माननी ये राश्ट्री अध्यक्ष जी के द्वारा अंग वस्त्र पहना के स्वागत और फुश्प गुच्छ देकर स्वागत किया गया है माननी ये प्रदान मंत्री अब तीनों परिसर का अवलोकन करेंगे और एक पूजन करेंगे में शामिल होंगे नरेंद्र मोधी नरेंद्र मोधी नरेंद्र मोधी जेपी नडड़ा भारत माता की प्रदान मंत्री जी का परिसर में प्रवेश इस परिसर में इस हौल के अलावा दो कांफरेंस हौल्स और हैं हमारे सबसे वरिष्ट नेता पूर्वध्यक्ष माननिय मुर्ली मनोहर जोशी जी का आगमन हुआ है कर्तल ध्वनी से उनका स्वागत करिए साथ में पूर्वध्यक्ष और परिवेहन मंत्री माननिय नितिन गड़करी जी का भी कर्तल ध्वनी से स्वागत करिए BJP, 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 जोशी जी, जोशी जी, नितिन गटकरी, नितिन गटकरी, भारत माता की, भारत माता की, वन दे, आस्चाम, पूर्व अध्यक्ष और केंद्रिय गह मंतरी, माननी आमित शाह जी का स्वागत है, करतल ध्वनी से उनका स्वागत करिए, अमित शाह जिन्दाबाद, BJP, जिन्दाबाद, BJP, जिन्दाबाद, भारत माता की, भारत माता की, वन दे, वन दे, आस्चाम, माननी ये प्रधान मंतरी जी का परिसर में आगबन हो चुका है, रास्ट्रिय कार्याले के, एक्स्टेंशन के लोकारपन समारों के हम सब साक्षी बन रहे हैं, ये हमारे लिए गौरव काक्षण है, इस परिसर में, इस बिल्टिंग भावन में तीन परिसर है, एक ये परिसर है जहां आप सब विराजमान हैं, दो Conference Hall इस परिसर में हैं, इस के आगे एक आवासिय परिसर है और एक परिसर में Research Wing है, नीती-शोध परिसर है वो, तो ये हमारी कारेकरता आधारित पार्टी, संगठन आधारित पार्टी कर केंद्रिय कार्याले के विस्तार का लोकारपन का रिक्रम है और हम केवल एक राज़देतिक दल ही नहीं है हम सामाजिक सरोकारों को साथ लेकर चलने वाले लोग हैं गरीब कल्ण्यान और समरत समावेशी भारत के निर्मान के लिए संकल्पत मानिनिय प्रधान मंत्री जी कुछी समय में हमारे बीच में आने वाले हैं यहां उपस्तित हमारे वरिस्ट गण स्टेज पर विराजबान है उन सब का मैं हार्दिक अभिनंदन करती हूँ इस परिसर के पूजन के लिए क्योंकि हम सनातन संस्कृती को मानने वाले लोग हैं कल शाम को साड़े छे बज़े से आज एक बज़े तक विविन हवन और पूजन के कारेकरम रखे गए सबसे पहले गणपती हवन हुआ उसके पश्चात वास्तु का हवन हुआ नवग्रह हवन किया गया इंद्र विज़े हवन किया गया चंद्री का हवन हुआ और श्री सत्य नारायन पूजन कथा पूजन और हवन का काम यहां हुआ है और उसके पश्चात आज ये लोकारपन का कारेकरम केंद्री कारेले विस्तार के लोकारपन का कारेकरम यहां रखा है पूजन के पश्चाथ भोजन प्रसाद हो जाता है तो आप सभी से आग रहे कि कारेक्रम के पश्चाथ भोजन प्राप्त करके अवश्य यहां से जाएं क्योंकि वो परशाद है हमारे राजस्तान में परसादी कहते हैं कि अगर आप इस तरह के किसी कारेक्रम के साक्षी हुए है परसादी ग्रेंड नहीं की तो कारेक्रम में आना आपका नहीं माना जाता है तो आप सभी से आग रहे हैं कि भोजन प्राप्त करके अवश्य यहां से पधारें भारत माता की बारत माता की वन दे बीजेपी जिन्दाबाद भाजपा जिन्दाबाद भाजपा जिन्दाबाद यहां उपस्ते सभी कारे करता बंदुओं का हार्विक अभिनेंदन है आज एक एतिहासिक पल के साक्षी होने का गौरव हम सबको मिल रहा है विश्व के सबसे बड़े नेता युग पुरुष परम संबानिये मोधी जीदवारा केंद्रिये कार्याले के विस्तार का लोकारपन कारे करम यहां पर होगा और हम सबको इस कारे करम का साक्षी होने का उने सुनने का मौका मिलेगा और दिल्ली प्रदेश के कारे करताओं के द्वारा पिछले साथ दिन से बहुत मेहनत के साथ इस कारे करम के लिए सहयोग दिया गया है और अभी भी काफी लोग यहां खड़े हैं आप सभी से यही निवेदन करना चाहूंगी कि दर्वाजा छोड़ के थोड़ा सा हम पीछे हो जाएं ताकि आगंतुकों को परिशानी नहीं हो अतिती बहुत दूर दूर से आए हैं यहां सांसत गण हैं केंद्रिये मंत्री मंडल के सदश्य गण हैं रास्ट्रिये पदाविकारी हैं पार्लियमेंटरी बोर्ड के समस्त सदश्य गण यहां उपस्तित हैं और कारेकरता बंधू यहां उपस्तित हैं आप सभी का इस एतिहासिक पल में स्वागत हैं अभिनंदन हैं नमो एप के एक फीचर का प्रस्तुति करण भी यहां पर हुआ है मैं आग्रे करना चाहूंगी कि उसके बारे में हम सब लोग उस फीचर को उप्योग मिलें नमो एप एक बहुत बड़ा पोर्टल है जिससे हमें सरकार की योजनाओं की जानकारी नवाचार और बहुत सी ऐसी चीजे जो हम लोग कर सकते हैं क्योंकि कारेकरता होने के नाते ये हम सब का कर्तव हैं कि हम अपनी पार्टी का विस्तार करें और केंदर की योजनाओं को उस जन तक लेके जाएं जिसके लिए वो योजनाओं बनी हैं सर्व समावेशी विकास में और गरीब कल्यान के संकल्प के साथ प्रदान मंत्री जी निरंतर काम कर रहे हैं और वैश्विक नेता के रूप में वैश्व में अपनी छवी देश की छवी सुधारने का काम उन्होंने किया है तो भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरता होने के नाते ये करतब पे हम सबका है कि हम उन योजनाओं की जानकारी लें उन योजनाओं के बारे में अध्यन करें और उसे उस वंचित तक पहुँचाएं जिसके लिए वो योजनाएं बनी हैं महीला होने के नाते बहुत गौरवानवित महसूस करती हूँ कि 11 महीला मंत्री पहली बार किसी सरकार में है और यहाँ मानने निर्मला जी बैटी है, वित्त मंत्री है, स्मृती जी बैटी है ये निश्यत रूप से गौरव देने वाली बात है उस आधी आबादी को जो अभी तक विकास की अवधार्णा से दूर थी, मिनाक्षी जी बैटी होई है आप सभी को निश्यत रूप से सर्व समावेशी और उस आधी आबादी को आगे बढ़ने का काम उस आधी आबादी को विकास की अवधार्णा के साथ जोड़ने का काम माननी मोदी जी की सरकार कर रही है तो कारेकरता होने के नाते ये हम सब का करतव है कि हम छोटे छोटे ग्रुप्स में WhatsApp को काम में ले माननी मोदी जी परिसर के अवलोकन के साथ यहां जो कामगार है जो जिन्होंने अपना पसीना बहाया है इस परिसर के निर्मान या किसी पे तरह से सहयोगी रहे हैं, उनको सम्मान देने का काम, उनसे समबाद करने का काम, निरंतर माननी मोधी जी प्रधान सेवक के रूप में करते हैं, हम सब को गर्व है कि ऐसे वैश्विक नेता हमारे साथ है, जिन्हों ने उस छोटे से छोटे व्यक्ति से लेकर देश को का विश्व में पर्चम लहराने तक का काम किया है, एक बार करतल ध्वनी से उस युग पुरुष के इस पुनीद काम के लिए हम सब भी अपनी तरफ से सहवागी बने हैं, मानेनी ये प्रधान मंत्री कामगारों के साथ वोटों की चाकर निश्चत रूप से उनको सम्मान देने का काम है, उनकी मेहनत को प्रहचानने का और उनके बीच में जाकर जनता के प्रधानमंत्री हैं ये पहली बार भारत में हुआ है कि एक ऐसा प्रधानमंत्री जो आम जन के साथ अपना जुड़ाव रखता है और जो आम जन के लिए योजनाय लेकर आता है न भूतो न भविश्यती हम सब को गर्व है कि ऐसा वैश्विक नेता हमारी अगवाई कर रहा है लेकिन हमारा भी करतव है कि हम निरंतर वो सारे काम करने का प्रयास करें जिसके लिए पार्टी की तरफ से आपके पास आता है या खेंदर की योजनाओं को आगे ले जाने की ब साथ में रास्ट्रिय अध्यक्ष नडड़ा जी है बहुत सुन्दर परिसर का निर्माण है ये एक सभागार है इस परिसर में दो छोटे कॉन्फरेंस हौल्स भी है जो आगे जाकर हम सब की कारे प्रणाली और कामों के लिए काम आएंगे मानिये प्रधान मंत्री जी एक परिसर का बटन दबा कर लोकारपन कर रहे है खुश्प वर्षाव क्योंकि हम सनातन संस्कृति को मानने वाले लोग हैं बड़ों का सम्मान और पूजन हमारी परंपरा का हिस्सा है नरेंद्र मोधी जेपी नडड़ भाजपा बीजेपी बीजेपी मानने प्रधान मंत्री जेपी नीचे के द्वारा पूजन किया जा रहा है नीचे क्योंकि किसी भी शुव काम के शुरुवात से पहले पूजन हमारी संस्कृति का एक हिस्सा है वैदिक मंत्रो चार के साथ पूजन का आयोजन हम सनातन संस्कृति को मानने वाले लोग हैं और किसी भी शुव काम से पहले पूजन की परंपरा हमारे यहां है भारत माता की भारत माता की वन दे वन दे भारत माती पोजन दे भारत माती यहां है पोजन दे पोजन दे जैशिया, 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 जैशिय जहान मंत्री जी के द्वारा आरती और पूजन किया गया है विधिवत पूजन और आरती अंगवस्त के द्वारा मानने प्रधान मंत्री जी का स्वागत और पंडे जी के द्वारा हमारी संस्कृति के अनुरूप उन्हें भेट दी गई है जो भी किसी विशुप काम से पहले हम सब जानते हैं कि इस तरह का आयूजन हम करते हैं नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद माननिये प्रधान मंत्री जी के द्वारा दीन देयाल जी और हमारे शामा प्रसाजी मुखर जी के स्टैच्यू पर पुष्प चड़ाया गया वो लोग जिन्होंने हमें विचार दिया जिन्होंने हमें अन्तियोदे की अवधारना दी वो जिन्होंने कश्मीर भारत का अभिन नंग माना हमारे योग पुरुष दीन देयाल जी और शामा प्रसाज जी मुखर जी के स्टैच्यू पर पुष्प अर्पित कर अपनी शद्दा सुमन उन्होंने अर्पित किये अब परिश्ण का अवलोकन के लिए आगे बढ़ रहे हैं प्रधान मंत्री जी और कुछी समय में हमारे बीच उपस्तित होंगे भारत माता की वन दे बीजेपी जिन्दाबाद बीजेपी जिन्दाबाद प्लिकरते हुआð प्लिकरते प्लिकरते श्युच्य प्लिकरते शिता कुछी समय में माननिय प्रधान मंत्री जी और माननिय रास्तिय अध्यक्ष जी हमारे बीच में आने वाले हैं आप सभी से आग रहे हैं कि जब वो सभाग्रह में पधारें खड़े होकर करतल ध्वनी से उनका स्वागत करें परिसर में आने के पश्चात सबसे पहले हमारी संस्क्रती के अनुरूप पूजन किया गया माननिय प्रधान मंत्री जी के द्वारा उसके बाद हमारी विचार्थ हमारी पार्टी को विचार देने वाले हमारे दो युग पुरुष माननिय दीन दयाल जी और माननिय शामा प्रसाद मुखर जी की बस्च पर उन्होंने उश्प अर्पित किये और अब परिसर के अवलोकन के पश्चाथ कुछी समय में माननिय प्रधान मंत्री और माननिय नड़ा जी हमारे बीच उपस्तित होने वाले हैं और आज हम सब के लिए बहुत गौरव का पल है कि इस केंद्रिय कार्याले के विस्तार के लोकारपन समारों का हम सब साक्षी बनेंगे हम साक्षी बनेंगे माननिय प्रधान मंत्री जी के उद्बोधन का निश्चित रूप से ये एतिहासिक पल है और हम सब सौभा के शाली हैं कि हमें इस कार्यक्रम का हिस्सा होने का मौका मिला भारत मता की वन दे बीजे पी बीजे पी जाओ सारे सांसद, सारे कारेकरता, भारतिय जन्ता पार्टी, बीजेपी जिन्दाबाद, नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद, नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद, अमित शा जिन्दाबाद, मुल्ली मनोर जोशी जी जिन्दाबाद, नितिन कटकरी जिन्दाबाद, सारे कारेकरता जिन्दाबाद, बीजेपी जिन्दाबाद, बीजेपी जिन्दाबाद, बारत मतगी, बारत मतगी, वन दे, वन दे, मातरम, मातरम, भारत मतगी, परिसर के अवलोकन के पश्चात, कुछी समय में माननिय प्रधान मतरी जी का आगमन होगा, आप सब जो यहां कारेकरता बंदू उपस्तित है आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है मानने ये प्रधान मंत्री जी के आगमन पर खड़े होकर करतल ध्वनी से उस युग पुरुष का जो देश को आगे ले जाने के लिए कृतकत संकल्प है और जो विश्व में भारत का पर्चम लहरा रहा है आज भारत क्या कहता है ये बहुत ध्यान से सुना जाता है तो भारत आज दर्शक से आगे बढ़कर विश्व गुरू की ओड़ जा रहा है इसलिए मैं आगरे करना चाहूंगी आप सभी से कि परम सम्मानिये प्रधान मंत्री जी और सम्मानिये नड़ा जी के आगवन पर खड़े होकर करतल धोनी से स्वागत करें उनका जो ना केबल हमें भारती जन्ता पार्टी का करे करता होने का गौरो प्रधान करते हैं बलकि विश्व में भारत की पहचान है माननिये प्रधान मंत्री जी कुछी पलों में हमारे भी जो पस्तित होने वाले हैं भारत माता की मोधी नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद जिन्दाबाद भारत माता की मैं मैं मंचा सेन करपे अपनी इस्थान गरेंड करें मैं मंचा सीन सबी वरिष्ट गणों से मानिये प्रधान मंत्री जी से आग्रे करूंगी दीप प्रजवलन कर कारेक्रम की विधिवत शुरुआत करें कशल को अविए Mmm ओम अग्ने नया सुकत्ताराजे अस्मान, विष्वादि देव भजनादि विद्वान, वियोद्यस्मच्चो रादमे नहां, भोजिष्टान दे नमा उत्तिं विदेमा, सहताववतू, सहतावभुदक्तू, सहवेत्यंकरवावः, ने जस्तितावधितमस्तुमा विद्विषावः, सहतावधितमस्यश्चुमा विद्विध सवरे, विएयन पैसितको, सहतावधितमस्तुमा विद्विष्वादक्तुमा? अब वंदे मातरम का गायन होगा श्रीमति शवाना रह्मान गायन करेंगी आप सभी से आग रहे हैं खड़े होकर वंदे मातरम का गायन करें वंदे मातरम वंदे मातरम सजलाम सुफलाम मलय जशीति लाम शस्य शामिलाम मातरम वंदे मातरम सुफ्रचोसा पुलिकित यामिनी उल्लक सुमिता द्रमदल शोभिनी सुहासिनी सुमधर भाशिनी सुखिदाम वरिदाम मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम भारत मातर की जैसा कि हमारी संस्कृती में हैं हम वरिस चनों का सम्मान करते हैं किसी भी शुप कारिक्रम में माननिय प्रधान मंत्री जी के योगपुरुष प्रधान मंत्री जी के सम्मान के लिए विश्व की सबसे बड़ी पार्टी के रास्त्री अध्यक्ष माननिय नड़ा जी से आग्रे करूंगी कि वो अंगवस्त्र और पुश्प गुच्छ देकर माननिय प्रदान मंत्री जी का सम्मान करें करतल धनी से स्वागत करिए दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष वीरेंद्र सच्वदेवा जी से आग रहे है कि हमारी पार्टी के रास्प्री अध्यक्ष माननिय नड़ा जी का स्वागत करें अंगवस्त्र और पुश्प गुच्छ देकर हमारे पूर्व अध्यक्ष और पूर्व मंत्री वयोग्रत नेता मुल्ली मनोहर जोशी जी के स्वागत के लिए प्रदेश के महमंत्री हर्श मलोत्रा जी से आगरे करूँगी कि अंगवस्त्र और पुष्प गुच्छ देकर माननिय मुडली मनोर जी का स्वागत करें कर्कल द्वनी से स्वागत करें हमारे वरिस्ट गणों का पूर्व रास्ट्रिय अध्यक्ष और वर्तमान ग्रह मंत्री जिनों ने एक भादत स्वेश्ट भारत के स्वापन को साकार किया है माननिय अमित्ष शाहाजी के स्वागत के लिए मैं आग्रह करूंगी जै प्रकाश जी को जो पूर्व मेयर है दिल्ली के पूर्व रास्ट्रिय अध्यक्ष और वर्तमान परिवेहन मंत्री जिनों ने इंफ्रास्ट्रेक्चर का जाल पूरे देश में बिछा दिया है माननिय नितिन गटकरी जी के स्वागत के लिए मैं आग्रह करूंगी प्रदेश के उपाद्यक्ष जाजीर बबबर जी से विकास वाद को सेंटर में लाने वाले और देश के विकास के अवधारणा को नई परिभाशा देने वाले सर्व समावेशी सम्रद भारत के निर्माण को संकलबद माननिय योग पुरोश वैश्विक नेता मोदी जी से आगरह करूंगी माननिय प्रदान मंत्री जी से आगनिवेदन करूंगी कि केंद्री एक कार्यले विस्तार का डिजिटली लोकारपन करें करतल द्वनी तालिया बजाकर स्वागत करिये इस एतिहासिक फल का कि केंद्री कार्यले विस्तार के पर एक फिल्म का प्रस्तुती करन है पांच मिनिट की उस फिल्म का अभी प्रस्तुती करन चालू है also गिया के अज हम सब भकी एह वागी हैं उस एतिहासिक करन के कुछकत चोटी फिल्म है और विजारों व्स प्साइब पार्टी की यात्रा में कितने ही कठिन पढ़ावाई संगर्ष का दौर चला किन्तु पार्टी से जुड़े हर व्यक्ति ने हर कार्यकरता ने चुनवती को अफसर मान कर कार्य किया और जनता का विश्वास हासल किया है आज भाजपा विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बन करो भए है और पार्टी की जिम्मेदारिया भी बढ़ रही है ऐसे में इन जिम्मेदारियों के निर्वहन के लिए भाजपा का अपना केंद्रिय कार्याले परिसर ज़रूरी था इसी विचार के साथ पार्टी ने 2016 में अत्याध्वनिक स्टेट अव दियार्ट कार्याले की परिकल्पना की 18 अगस्ट 2016 को बिल्ली के पंड़िक देंद्रयाल उपाद्ध्याय मार्ग पर नए भाजपा केंद्रिय कार्याले की आधार्शिला माननिय प्रधानमंत्री श्री नरिंद्र मोधी द्वारा पाटी के ततकालीन राष्ट्र अध्यक्ष श्री अमित्ष शहां की गड़िमा मयर उपस्थिती में रखी गई अपने उप्देश्य को तरव समय सीमा के तहत पूर्ण कर लेना भारतिय जनता पाटी की कार्य उसके बाद से कश्मीर से कन्या कुमारी और कच्छ से काम रूप तक भाजपा का जनाधार लगातार बढ़ता जा रहा है ऐसे में जनता की अपेक्षाओं पर खरा उतरने के लिए पाटी को केंद्रिय कार्याले का विस्तार करने की आवश्यक्ता महसूस होई भाजपा केंद्रिय कार्याले पाटी के संसकारों और संकापों की नीव है और भाजपा का शीर्ष नेतुत्व कारेकरताओं के मार्क दर्शन के साथ साथ समय समय पर उन्हें प्रशिक्षन वा आविशक संसाधन को पलब्द कराने के लिए सबयर ततपर रहता है इसी श्रिंखला में भाजपा केंद्रिय कार्याले विस्तार की आधार्शिला रखी गई भाजपा केंद्रिय कार्याले विस्तार का विशाल परिसर नहीं दिल्ली के दीन दयाल उपाध्याय मार्ग पर भाजपा केंद्रिय कार्याले के पास ही है यह परिसर लगभग धाई एकर भू भाग पर फैरा है इसमें साथ मन्जिल के दो भवन और एक हाइटेक सभागार का निर्बान किया गया है भवन के डिजाइन में इस बरत का विशेश खयाल रखा गया है कि प्रत्येक तल पर सूरी की रोशने वह प्राक्रितिक वायू प्रचूर मात्रा में पहुँच सके इसके अलावा पूरी इमारत में सुरक्षा के माप दंजों का भी पूरा खयाल रखा गया है पूरे परिसर का निर्मान परयावनन अनुकूल मानकों को ध्यान में रखते हुए किया गया है और इस विस्तार कार्यालय परिसर में भी भाजपा केंद्रिय कार्यालय परिसर की तरह ही सामाजिक वधार्मिक महत्य के प्राक्रितिक पौधे एक उब्यान में लगाए जा रहे हैं जिसमें रेशन, अमलतास, बकायन, पारनाग और पीपल जैसे पेर पौधे शामिल है जब हम भारतिये जनता पाटी विस्तार कार्याले में प्रवेश करते हैं तो बाई हो ये भवन अनुसंधान केंद्र है जिसके भूत तल पर कारे करताओं एवन भाजपा कर्मियों के लिए कैंटीन की विवस्था है कैंटीन में 42 लोग एक साथ बैठ कर भोजन कर सकते हैं भवन के प्रथम तल पर 32 सीटों की क्षमता का अनुसंधान कक्ष है इसके अलावा कॉन्फरेंस हॉल और रिसर्च से जड़े पड़ादीकारियों के लिए एक कैविन बनाया गया है इसी तरह भवन की साथों मन्जिले विभिन अनुसंधान कारियों के लिए आरक्षित है पर इसर में ही आगे ये दूसरा भवन आवासी यह है इसके भूर तल पर रिसेप्शन, कैंटीन, लाउंज और जिन जैसी सुविधाएं उपलब्द है प्रथम तल से लेकर उपरी मन्जिलों तक समिठन के चिनहित पदाधी कारियों वो कारेकरताओं के ठेहरने की विवस्था है प्रवेश द्वार के दाई और पंडित दीम देयाल उपाध्याईजी की प्रतिमा स्थापित की गई है और पितिमा के बगल में एक दिव्य वभव्य भवन का निर्मान किया गया है भवन में तीन हाइटेक प्रशिक्षण हॉल्स वएक मल्टी परपस सभागार का निर्मान किया गया है हॉल एक और हॉल दो में 72-22 लोगों के बैठने की ववस्था है और हॉल 3 में छियामने कारेकरताओं के बैठनी की प्षमता है इनका उप्योग मुलतहा प्रशिक्षन वो बैठकों के लिए किया जाना है प्रथमतल पर विशाल मल्टी पर्पस सभागार हॉल नंबर 4 है इसमें 756 कारेकरताओं के बैठने की विवस्था है इसकी विशेष्टा ये है कि यह दोपहर में प्राकृतिक प्रकाश की प्रचूरता रहती है इसके साथ ही परसर में दो घूमिगत पार्किंग की भी विवस्था है भाजपा के केंद्रिये एवन विस्ताव का जाने किवल इमारिक में अब तो करों मोगवाडी कारेकरताओं की आशा अकान शाओं को प्रति विव्बित करने वाले केंद्र है जहां अंत्योदय के सपने को साखार करने के लिए अध़क परिश्रब करने की उज़ा का संचरण होता है और नए भारत के संकार्कों को पुगा करने के लिए प्रधानमंत्री मोधीजी के साथ कदम से कदम मिला का चन्नी की प्रे़क रहती है आजादर रहे प्रधानमंत्रेश लड़े मोधीजी द्वारा मौरुनी आगाश की अध्यक्ष श्री जवत प्रकाश नग्डाची की अध्यक्षितान है इस विस्तार कार्यालय का मुखर पंगिया जा रहा है। इसकी सभी पुहार्द एक्षुद्धान ना है। तीन परिसर है और हम जिस सरातन संस्कृति को मानने वाले हैं इस परिसर के उद्धगाटन से लोकारपन से पूर्व। नव ग्रह हवन हुआ, इंद्र विजई हवन, चंदरी का हवन और फिर स्री सत्यनारायन पूजा और हवन का कारिक्रम यहां पर हुआ है। और हमारी संस्कृति के अनुरूप माननिय वैश्विक नेत्रत्व ने अभी यहां पर पूजन कर आरती कर इस लोकारपन कारिक्रम का शुभारंब किया है। अब इसी के अंतरगत विश्व की सबसे बड़ी पार्टी के रास्प्रिय अध्यक्ष जो सहज ही अपनी भाशा और उर्जा के साथ कारेकरताओं को जोडते हैं। जिनोंने कोविट के समय हमें सेवा ही संगठन का मूल मंत्र दिया। और ये संदेश दिया कि हम केवल एक राजनेतिक दल नहीं हैं। सामाजिक सरोकारों को भी साथ लेकर चलते हैं। और सरकार की योजनाओत को आम जन तक ले जाने के लिए किस तरह पार्टी का सहयोगी हो सकती है और किस तरह हम अपने संगठन का विस्तार कर सकते हैं। ये मूल मंत्र देने वाले और पार्टी सर्वगाही पार्टी बने ये हमें प्रेणा देने वाले रास्त्री अध्यक्ष मानें ये जगत प्रशा जेपी नड़ा जी से मैं आग्रे करूंगी कि हम सब का मार्ग दर्शन करें। आज के इस केंद्रिय कारले के विस्तार के इस लोकारपन कारिक्रम में हम सब के बीच में उपस्थित, हम सब के यश्यस्वी प्रधान मंत्री, लोकप्रिय प्रधान मंत्री जिनका मार्ग दर्शन हम सब को हमेशा मिलता रहता है। ऐसे हमारे आदर्निय श्री नरेंद्र मोदी जी, हमारे वरिष्ट नेता, जिनका मार्दर्शन हमको अजीवन मिला, ऐसे हमारे डॉक्टर मुर्ली मनोर जोशी जी, भारत सरकार में मंत्री, श्री अमिश्या जी, भारत सरकार में मंत्री, श्री नितिन गटकरी जी, यहां उपस्तित सभी मंत्री गण, सांसत गण, बड़ी संक्या में हमारे स्थानिय वरिष्ट कारकरता बंदू, पदादिकारी बंदू और विभिन सभागारों में, डिश्टिनल मीडिया के माध्यम से, इस कारकरम में जुटे हुए हमारे सभी वरिष्ट कारकरता बंदू, और electronic media के माध्यम से हमारे लाखों कारेकरता देश भर के जो जुटे हैं सबसे पहले इस एतियासिक कारेकरम में मैं अपनी और से और आप सब लोगों की और से आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का हार देख अभिनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ मैं उनका विशेश अभिनंदन इसलिए करता हूँ क्योंकि वह देश के प्रधान मंत्री जरूर है देश का नित्रत्व वह लंबे समय से कर रहे है उनके नित्रत्व का लोहा और थाथी विपक्ष भी मानता रहा है दुनिया भी मानती रही है लेकिन हम सब लोगों के लिए ये सौभागी की बात है कि उनके दिलों में हमेशा भार्तिय जनता पार्टी कैसे आगे बढ़े कैसे कमल खिले कैसे हमारी विचारधारा आगे बढ़े इसका सतक मार्दर्शन चिंतन सहयोग हम सब को मिलता रहता है मैं जब उनका स्वागत कर रहा हूँ तो मैं दो बाते जरूर बताना चाहूँ एक हमें कभी ऐसा मैसूस नहीं हुआ कि हम पुद्धान मंत्री जी का समय ले रहे हैं पार्टी की बात के लिए अगर हमने छोटी बात के लिए भी अगर उनसे हमने विचार करने का बन बनाया तो उन्होंने आगे आकर के हमेशा हर बारिकियों में जाने का प्रयास किया और हमें मदद किया वो पुद्धान मंत्री है लेकिन संगठन मंत्री उनके दिल में हमेशा बसा हुआ है ये भी हम पुद्धान मंत्री है एक उधारन और दूँगा मैं जब से राश्टिया जेक्ष बना हूँ अनेकों पार्लिमेंट्री बोर्ट की मैठक हुई है संसदिय बोर्ट की बैठक हुई है चुनाव समिती की बैठक हुई है लेकिन प्रधान मंत्री जी ने हमें जो संसकार दिये हैं वो हमको समझने लाइक है आज दिन तक कोई भी बैठक प्रधान मंत्री कारेल या निवास में नहीं हुई वो हमेशा दीम दियाल उपाध्य मार्ग पर हुई है ये उनों भी बताता है उनका पार्टी के प्रती प्यार लगाओ समर्पड और ये हम कारे करताओं के लिए हमेशा सीखने वानी बात है जिसे हमें भी अपने जीवन शैली में उतारना और पार्टी के प्रती समर्पित रहना ये हम को इसमेशा समस्कार लिए मैं पार्टी के सभी कारे करताओं को एक बात जरू कहूंगा कि आपके लिए एक एतिहासिक मौका है आज से 20 साल बाद पार्टी तो बढ़ेगी आगे तो बढ़ेगी लेकिन आप ये कह सकेंगे इसके चश्मदीद गवाँ बनेंगे 20 साल बाद दी आप गौरब से कह सकेंगे कि जिस दिन इसका लोकारपन हो रहा था उस दिन मैं भी उपस्थित था ये आपको एतिहासिक मौका है मुझे याद है 2014 में नितिन जी ने मुझे जिम्मा दिया था कि 11 शोक रोड का उसको मौडिफाई करो और उसका कारे हमने शुरू किया था उसमें हम लोगोंने बहुत ताकत लगा करके उस कारेले को बनाया था और उसमें जो चीज हम जोड सकते थे उस जगा की कमी को देख जगा कम होने पर भी उसको हम पूरा कर रहे थे उस समय प्लान मंत्री जी गुझरात के मुक्य मंत्री थे और वो एक चुनाव समीती की बैठक में आये थे उन्होंने कारेले देखा बड़ी बारी की से देखा सब कुछ देखने के बाद उन्होंने कहा बना तो है लेकिन यह अभी सरकारी भवन में बना है हमें अपने कारेले बनाना है इसकी बात उन्होंने उस समय प्रहिना की और मुझे याद है कि जब 2014 में आप प्रधान मंत्री बन करके आए तो आपने हम सब लोगों के बीच में इस बात को रखा था मैं महामंत्री था उस समय अमिद जी उस समय राश्टी अध्यक्ष बन गए उन्होंने एक कारेले में एक कारेक्रम में वो जब उपस्थित हुए तो उन्होंने कहा कि अब समय आ गया है कि जब हमें अपना कारेले बनाना चाहिए और अपना कारेले सिर्फ देश का नहीं बनाना चाहिए सारे प्रदेश कारेले भी बनने चाहिए और हर जिले में भागतिये जन्ता पार्टी का कारेले बनना चाहिए और मुझे खुशी है कि अमिद भाई ने एक व्रियत योजना बनाई जो प्रधान मंत्री जी की इच्छा थी उसको साकार करने का संकल्प लिया और ये तैव हुआ कि देश भर में आठ सो सतासी डिस्ट्रिक्स में कारेले बनेंगे उसकी योजना बनी और मुझे आज प्रधान मंत्री जी को बताते हैं वो खुशी हो रही है कि 499 यानि 500 में से एक कम कारेले बन करके उद्धाटन हो करके लोकारपित हो गए 115 कारेलों का कंस्ट्रक्शन चल रहा है और 123 कारेलों की जमीन और बाकी विवस्थाएं चल रही है इसलिए हमें यह भी समझना चाहिए कि प्रधान मंत्री जी सिर्फ देश को इआत्म नर्भर नहीं कर रहे हैं वो पार्टी को भी आत्म नर्भर करने के लिए प्रेविश कर रहे हैं यह भी हम को समय रहे हैं मित्रों पार्टी के द्रिश्टिक से सिर्फ हमारा हार्डवेर बदले सिर्फ हमारी बिल्डिंगें बन जाएं यह उद्देश यह प्रधान मंत्री जी का नहीं दाहा है उनका विशेश योगदान रहा है कोरोना की महमारी आई दुनिया मानती है कि प्रदान मंत्री जी ने किस तरीके से कोरोना की लड़ाई लड़ी और दुनिया के नेता मानते हैं कि जो लड़ाई प्रदान मंत्री जी ने लड़ी वो किसी देश की ने नहीं लड़ी यह भी इस पस्त है लेकिन उन्होंने उस समय हमें फोन करके कहा कि कोरोना में पार्टी क्या कर रही है और उन्होंने खुद ये सेवाही संगठन ये नाम देते हुए क्या-क्या आयाम पर हम काम कर सकते हैं इसकी योजना उन्होंने हम सब के बीच में रखी और हम सब को मालूम है कि विश्यो की सबसे बड़ी पार्टी ने राजने तिक दलने अकेले ही सेवाही संगठन को आगे बढ़ाए और उसमें किस तरीके से हमने लोगों को भोजन पहुचाया राशन पहुचाया दवाईया पहुचाया ये सब आप सब लोग जानते हैं मास्क पहुचाया और जो काम हम लोगों ने सीखा भी नहीं था वह भी हमारे लोगों ने सीखा मास्क बनाना सीखा और उसका डिस्रिबूशन सीखा एक तरीके से सेवा ही संगठन को आगे बढ़ाया गया और इसी को आगे बढ़ाते हुए अभारतीय जन्ता पार्टी का सेवा सब्ता यह एक सतत कारकम बन गया है उसी तरीके से हम समाज के सभी वर्गों के लिए हैं इसलिए प्रधान मंत्री जी ने हमको प्रेरित किया कि हम सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़े और आपको मालूम है आज ही सुबह मैंने सांसदों से चर्चा की कि छे तारीकों सापना दिवस से लेकर चौदा तारीकों भीम राव अंबेटकर जी की जन्म जैनती तक हम सेव सब्ता मनाते हैं और उसमें हम सभी सब्राजिक न्याय की लड़ाई की जिवशे हैं उन सब को रखते हैं उसी तरीके से एक भारत श्रिष्ट भारत के तहट एक नई प्रेर्णा हम को दिए अगर हमारा कोई तामिल लाडू का भाई दिल्ली में है तो हम तामिल लाडू की स इसने मिलन के कार्वक्रम के माध्यम से समाज के विविन वर्गों में काम करने की जोजना में उन्होंने हमें प्रेर्णा दी है जिसको हमने आगे बढ़ाया है मैं आप से अप प्रधान मंत्री जी की प्रेड़ना से अब नो बीजेपी नो मींस के एन ओ डबल्यू भारतिय जनता पार्टी को जानो इसकी प्रेड़ना आपने दी और आपको जान करके खुशी होगी कि इसी दीन देयाल परिसर में 56 से जादा राजदूत भारतिय जनता प प्रेड़निस्टर और प्रधान मंत्री भी इस कारेले में आए हैं और भारतिय जनता पार्टी का एक जिसको कहते हैं अंतराष्टिय स्तर पर उस चर्चा को शुरू किया है आपकी प्रेड़ना से हम अब डेलिगेशन पार्टी टू पार्टी दुनिया के सभी प्रिटिकल पार्टी के साथ कर रहे हैं इसलिए मैं प्रधान मंत्री जी को ये विश्वास दिलाता हूं कि हमारे कारेले तो बने हैं लेकिन कारेले में बनने वाले कारेकरता भी सुद्रिड़ और अच्छे हो करके सुसंस्क्रित हो करके भारतिय जनता पार्टी की एक जीती जागती त दुनिया का one of the high quality विचारों से युख हमारे संसकारों से युख research center बनने वाला है इसको भी हम आगे बढ़ा रहे हैं मैं आपके और प्रधान मंत्री जी के बीच में जादा देर न रहता हुआ मैं पुना प्रधान मंत्री जी का स्वागत करता हूँ उनका हम सबको मारदर्शन मिलेगा और उनके मारदर्शन से जो पार्टी कारे को आगे बढ़ा रही है उसके बारे में मैंने कुछ चर्चा की आप सब लोगों से मेरा यही निवेदन है कि जो प्रधान मंत्री और निवेदन नहीं ये निर्देश है कि हम सब लोग प्रधान मंत्री जी के जो हमको विचार मिलते हैं उसको जमीनी स्थर पर पूरा करने के लिए हम सब तर पर होंगे और इस बात का विश्वास मैं प्रधान मंत्री जी को भी देता हूँ इनी शब्दों के साथ धन्यवाद भारत माता की भारत माता की कारकम में उपस्तित भारती जनता पार्टी के अध्यक्षर स्रिमान जेपी नड़ा जी हम सब के मारदर्शक डॉक्टर मुली मुन और जोशी जी पार्टी के अन्य सभी प्रधादिकारी सभी सम्मानित साथी कारकरतागान देवी और सज्जरो भारती जनता पार्टी के केंद्रिय कारले के विस्तार की देश भर के भारती जनता पार्टी के कारकरताओं को बहुत-बहुत बधाई 2018 में जब मैं कार्यले का लोकारप्ण करने के लिए आया था तो कहा था कि इस कार्यले की आत्मा हमारा कार्य करता है आज जब हम इस कार्यले का विस्तार कर रहे हैं तो ये भी केवल एक भवन का विस्तार नहीं है बलकि ये परतेग भाजपा कार्य करता के सपनों का विस्तार है भाजपा के सेवा के संकल्प का विस्तार है मैं पार्टी के उन कोटी कोटी कायर करता हूँ के चरणों में परनाम करता हूँ मैं पार्टी के सभी संस्थापक सदस्यों को भी सर जुका करके नमन करता हूँ साथ्यों आज से कुछ दिन बाद हमारी पार्टी अपना चमाली स्वास थापना दिवस मनाएगी यात्रा एक अनथक और अनवरत यात्रा है ये यात्रा परिश्रम की पराकाष्ठा की यात्रा है ये यात्रा समर्पन और संकल्पों की सिखर की यात्रा है ये यात्रा विचार और विचारधारा के विस्तार की यात्रा है और ये यात्रा, ये विस्तार अपने आप में बहुत ही प्रिणादाई है आपको याद होगा भारतिय जनसंग ने दिल्ली के अजमेरी गेट के पास एक छोटे से आपिस से अपनी यात्रा शुरू की थी उस समय हम देश के लिए बहुत बड़े सपने देखने वाले छोटी सी पार्टी थे सपने बड़े थे, दल छोटा था 1980 में जब भाजपा का जन्म हुआ, तब कुछ समय के लिए दस राजेंदर पुशाद मार्क पार्टी का अफिस बन गया था और उसी जगा पे पहले अपने नाना जी देश्मुक रहते थे बहुत से कारे करताओं को ग्याराशो का रोड़ पार्टी अफिस के रुप में याद होगा इसके भी काफी समय बाद पार्टी अफिस दिंदाल उपादे मार्क पर सिफ्ट हुआ एक तरह से हमारी पार्टी की प्रगती का प्रतीक है इस दौरां कितने ही उतार चड़ावाए हम तो बोतल है जिसने इमर्जंसी के दौरां लोग तंत्र की रक्षा के लिए खुद अपने दल को ही देश हित में आहूत करने कर हमने हिम्मत के साथ कदब होता है फिर सन्द चौरासी में जो हुआ देश कभी भी उस काले पुरुष्ट को भूल नहीं सकती है और उसके बाद जो चुना हुआ कॉंग्रेस को हैतियासिक बहुमत मिला था भावनाओं से भरा हुआ वो माहोल एक इमोशनली चार्ड एक्रोश्ट वियर अर उस आंधी में हम भी लगभग पुरी तरह से खत्म हो गए थे लेकिन हम हताश नहीं हुए हम निराश नहीं हुए हम ले किसी और में दोस्ट जुनने की कोशिश नहीं की आरोप प्रति आरोप की चक्कर में हम नहीं पड़े हम चले गए फिर एक बाद जनता जनारदन के बीश हमने जमीन पे काम किया हमने अपने संगठन को मजबूत किया और तब जाकर आज हम यहां पहुँचे है दो लोग सभा सीटों के साथ शुरूब अश्थफर 2019 में 303 सीटों तक पहुँच गया आज कई राज्यों में हमें 50 प्रतिशत से जादा वोट मिलते हैं आज उत्तर से दक्षिन तक पस्चिम से पूरब तक भाजपा एक मात्र पैन इंडिया पार्टी है परिवार के कब्जे वाली पार्टियां फैमिली रन पार्टियां के बीच भाजपा ऐसा राजनितिक दल है जो युवाओं को आगे आने के लिए बहुत आउसर देता है फुला मैदान देता है आज भारत की माताओं बेहनों बेटियों का अशिरवात जिस पार्टी के साथ है उस पार्टी का नाम है भारतिय जनिता पार्शिश्च और साथियों आज भाजपा केवल विश्वकी सबसे बड़ी पार्टी नहीं है बलकि भाजपा भारत के सबसे फुचरिस्टिक पार्टी है हमारा एक ही लक्ष्य है भविश्य के आधुनिक और विक्सिद भारत का अंदिर्मान करना और इसलिए हमें खुद अपने लिए भी बविश्य के लक्षन निर्धारी करने ही होंगे इसके लिए हमारे पास आधुनिक सोज भी होने चाहिए आधुनिक संसाधन भी होने चाहिए हमें भाजपा को एक ऐसी संस्ता के रुपे विक्सित करना है जिसके पास अगले दस साल, बिस साल, पचास साल के लक्षन दिन धारी था है इसके लिए तीन बाते हर कर्टप्य निश्च कार करता हर भाजपा सदस्च के स्वभाव में होना समय की माँग है, देश की जरुरत है तीन बाते क्या है? एक है अध्यान दूसरा है आधुरिक्ता और तीसरा है विश्व भर से अच्छी बातों को आत्मसाथ करने की शक्ती हम आप जानते हैं कि पंडित दिल्दियाल जी जहां कहीं जाते थे किताबें उनके साथ रहती थी वो प्रवास में भी पढ़ते लिखते रहते थे उनकी रचनाएं, उनके अध्यान और बहुतिक्तार की गवा है डॉक्टर शामा प्रसाज मुखर जी के अपने घर में तो हजारों किताबे थी भाजपा कायरले के नई बिल्डिंग पार्टी की उस परंपरा का एक केंद्र बनेगी और बननी चाहिए यहां अध्यायन की व्यवस्ता भी है आधुनित्ता भी है और विश्व भर का अनुभो प्रात्त करने की आकांच्छा भी है मुझे विश्वास है भाजपा का यह आधुन कारण है निरंतर इन सपनों के लिए इन संकल्पों के लिए इस अधम में इच्छा और उमंग के लिए अविरत प्रेड़ना का स्रोत बनेगा साथियों हम भाजपा कार करता हों के लिए एक गर्व की बात है कि हम सब जिस दल में काम कर रहे हैं जिस दल के आचार, संस्कार और विचार ने हमें गड़ा है उस दल की और उसके कायर करता हों की आज विश्व भर में चर्चा हो रही है आज बीजेपी की पहचान दुनिया के सबसे महत्वपूर राजनितिक दल के तौर पर होने लगी है आज भाजपा की दुनिया दुनिया की उन एतियासिक पार्टियों से होने लगी है जिनोंने अपने शासनकाल में अपने देश का भाग्य बदल दिया था ये समय भाजपा कारकरताओं के त्याग और तपस्या की बज़त से आया है ये समय भाजपा सरकार के विकास के कारियों की बज़त से आया है बीजेपी वो दल है जो भारत के महत्वप को भारत के सामर्थ को ससक्त करने के एक ही संकल्प को लेकर के चल रहा है हम सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं और मुझे ये देखकर खुशी होती है कि दुनिया के कई सारे से नेता वो हमारी भासा से परिचित नहीं है लेकिन फिर भी वो ये सबका साथ सबका विकास मंत्र दोहराने का प्रयास करते हैं वो अपनी भाषा में उसका अनुवाद भी करते हैं साथियों आज हमारा नौर्थीस सबका साथ सबका विकास के मंत्र का बहत्री नुदारण है नौर्थीस के आबादी में बहुत विवितचा है वह अलग-अलग समुधायों के लोग है आदिवासिक और विधायी समुधाय के लोग बहुत आयत है इक्षेत्र के लोग भाजपाप और अभूत पर विश्वात दिखा रहे हैं आज नौर्थीस में भाजपा के चार मुख्यमंत्री है दो अन्य राज्यों में हमारे गठबंदर की सरकारे हैं इस सफलता का बड़ा स्थे भाजपा के कारकरताओं को ही जाता है भाजपा कारकरताओं के इसी परिश्वन की वज़े से आज दक्षिन भारत में भी दूर दूर तक पार्टी का विस्तार हो रहा है करनाटका में भाजपा इतने वर्सों से मजबूत स्थिती में है आज भी हम नंबर एक पार्टी हैं करनाटका में तेलंगला में भी लोगों का एक मात्र भरोसा एक मात्र भरोसा सिर्फ और सिर्फ भाजपा है आंदर पुदेश में लोगों का भाजपा पर विस्वास दिनों बेन बढ़ता चला जा रहा है तामिल नाड़ू और केरोला में भाजपा हर जीले में हर बूत पर दिनों दिन मजबूत हो रही है एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना के साथ हो रहा भाजपा का इविस्थार हमें सीटों के मामले में और बोट्शेर के मामले में सभलता की नई उचायों पर ले जाएगा लेकिन साथ्यों मैं एक बात और भी कहना चाहता हूँ भाजपा को केवल उसकी प्रेजन्स और प्रभाव से नहीं समझा जा सकता है भाजपा को जानने के लिए उसके स्वभाव को भी समझना जरूरी है और भाजपा का स्वभाव है नूतन्ता आधुनिक्ता नूतन्ता हमारी निष्ठा है और आधुनिक्ता हमारी अवधारना है इसलिए बीजेपी के बल चुनाव लडने और जीतने के सिवित नहीं है बीजेपी एक व्यवस्ता है बीजेपी एक विचार है बीजेपी एक संगठन है बीजेपी एक अंदोलर है बीजेपी विकास की भी प्रेणा शक्ति है और बीजेपी बडलाव की भी प्रान शक्ति है बीजेपी ने सियासत की सोच को वड़ला है और समावेश के नए मानकों को जन्म दिया है और इसका एक उदारा है भाजपा का सदस्यता अभ्यान और इसके माध्यम से पार्टी का विस्तार एक समय था जब हम राज्यों में राज्यस्तर की कमिटी बन जाए तो हम सोच रहे थे कि चलिए उस राज्य में जंडा गार दिया फिर थोड़ा समय और बीता कारकरताओं ने परिश्रम किया फिर हम हिसाब लगाने लगे कि फिर कितने जिले हैं जहां कमिटी बनी है कितने जिलों में कमिटी बाकी है कब पूरा करेंगे फिर हम एक कदम आगे चले फिर हम सोच रहें रहें चलो जीले तो हो गए पताओ भई कितने तहसिल में कमिटिया बनी है कितने ब्लॉक लेबल पर कमिटिया बनी है फिर शक्ति के अंदर आया फिर बूथ पर फोकस हुआ और आज आज हम पन्ना प्रमूख तक पहुंच गएगे भाजपा भाजपा पहली पार्टी है जिसने पार्टी की व्यवस्ता में संबेधानिक रुप से महिलाओं के लिए पद की व्यवस्ता की है संबेधान के तहए भाजपा पहली ऐसी पार्टी है जो अपने कार्टाओं को नए अवसर देने इल के लिए निरंतर तत्पर रहती है हमने पार्टी की समितियों में कमिटियों में हर बार 25 प्रतीशत नए लोगों को लाने की व्यवस्ता शूरू की है हम कार्टाओं की इसी ताकत से सत्ता के सीखर तक पहुँचे है लेकिन हम भले ही सत्ता के सीखर पर पहुँचे हो लेकिन हमारे पाउं आज भी उतने ही जमीन पर हैं जितने 1980 में हुआ करते थे भाजपा में ऐसे कारकरतों की बहुत बड़ी फोज है जो कस्ट उठा कर परेशानी जेल कर करतद्य भावना से लगातार देश सेवा में जुटे रहते हैं हम जहां भी काम करते हैं सामुहिक्ता की भावना से काम करते हैं टीम वर्ग के साथ काम करते हैं भाजपा वो पार्टी हैं जिसमें मुक्त चिंतन होता है नए विचार स्रिजीत होते हैं नए विचारों का सम्मान होता है चिंतन और अध्यन करने वाले एक बहुत बड़ा वर्ग हमारे भाजपा परिवार का विशाल विस्तार है हिस्सा है बटबुक्ष की भाती है भाजपा वो पार्टी हैं जिसमें समाज के अलग-अलग वर्गों को प्रतिनित्व देने के लिए प्रभावी और क्रियाशिल मोर्चे और कमीटियां है भाजपा में हर मोर्चा अपनी सामाज भुमिका में सक्रिय भी होता है प्रभाव शाली भी होता है साथियों भाजपा की एक और विश्यस्ता है कि हमारी पार्टी समाज के साथ जुड़कर के काम करती है भाजपा में समाज की सेवा के मद्धम से कारकरताओं को घड़ा जाता है जैसे कि आपने देखा होता आजकल भाजपा सांसद अपने खेत्र में खेल प्रतियोगीताएं करा रहा है इनके आयोजन में बड़ी जिम्मेदारी भाजपा के वहां के स्थानी कारकरताओं निभा रहे है इसमें देश के लाखों युवाओं को भाग लेने का मोका मिल रहा है हजारों युवाओं को पदक मिल रहे हैं उनके लिए आगे बढ़ने के रास्ते खुल रहे हैं और हमें भी खेत्र की सामर्थ का परिचे होता है इससी तरह कहीं कोई प्राकृतिक आपदा हो भाजपा के कारकरतां सबसे पहले पहुंचते हैं और सबसे आखरी तक मोर्चे पर डटे रहते हैं अभी अद्धक जी बता रहे हैं थे कोरोना के दोरान हमारी पार्टी के लोकों ने कैसे घर घर जाकर मुप्त राशन और रिलाज पहुंचाने में मदद की और तब तो पता नहीं था कि जाएंगे तो क्या लेके आएंगे अगर बीमारी घर में लाए तो जिन्दी की खत्रे में पढ़ जाती थी फिर भी भाजपा का कारकरता है जो हर घर जाता था आज भाजपा और भाजपा कारकरता हो का समाज के साथ जो भावात्मक समंध है वो आपको किसी और राजपीतिक दल में नजर आएगा के नहीं आएगा यह मैं कहनी सकता है जात्यों जब हम समाज की सेवा के लिए अपना जीवन खपाते हैं तो सरकार बनाने का आउसर मिलने पर भी यह हमारी प्रात्वित्ता होता है इसलिए ही आज पूरे भारत में भाजपा सरकारें आकांख्षा विकांस और प्रगति का परियाय बन रही है और यह भाजपा का ब्रांड अब गवननस है जहां भी भाजपा की सरकार है वहां गरीब कल्यान के लिए योजपा ये तेज ग्रती से चलने लगती है जहां भी भाजपा की सरकार है वहां योजपा का लाब लाभारतियों तक पहुचाना सुनिस्चिद हो जाता है जहां भी भाजबा की सरकारे वहां युवाश शक्ति को आगे बढ़ने के लिए नए अवसर बनते हैं जहां भी भाजबा की सरकारे हैं वहां योजनाओं में महिला शसक्तिकरण को सर्वोच्च प्रातिकता मिलने लगती है जहाँ भी भाजबा की सरकारे हैं वहाँ कानून व्यवस्ता सुद्रड हो जाती है जहाँ भी भाजबा की सरकारे हैं वहाँ इस अब बिग बिजिस इस अब लिविंग के प्रयाद बढ़ने लगते हैं जहां भी भाजपा की सरकारे हैं, वहां इंफ्रास्टेक्टर का तेजी से विकास होना सुरू हो जाता है, जहां भी भाजपा की सरकारे हैं, वहां विकास और विरासत, विकास और विरासत दोनों साथ साथ चलते हैं, साथ क्यों? मैं समझता हूँ, अब समय आ गया है, कि हमार universities, academicians और experts भारत के पिछले 75 साल के अलग-अलग governance models की comparative study करे, analysis करे, देश और दुनिया के सामने रखे, देश ने लंबे समय तक Congress का एक governance model देखा है, देश ने कॉमिनिस्टों का बीट कुछ राज्यों में governance का model देखा है, देश ने परिवारवादी, family run partyों के काम करने का तरीका भी देखा है, अलग-अलग गड़बंदनों की सरकारों का governance model भी देश ने देखा है, और देश आज पूर्ण बहुमत वाली भाजपा सरकारों का governance model भी देख रहा है, एक निश्टिट परामेटर्स के साथ, जब इसकी analysis होगी, तो governance के model का महत्व समझ में आएगा, देश के सामान ने मानवी को भी पता चलेगा, कि governance के किस model ने देश को क्या दिया, उसके परणाम क्या निकले, और उनके लिए क्या बहतर रास्ता है, साथियो, आज भारतिये जनरता पार्टी के प्रतेख कारकरता को, एक बात समझना बहुत आवशक है, देशी समय, जिस कालखन से गुजर रहा है, वो तेज विकास के लिए बहुत एहम है, यह अमृत काल, यह सिरफ शब्द समू नहीं है, यह धर्ती की सच्चा हैं, एक सो चालिस करोर देश वाच्छों की दिलों की दढकन है, आज हम सबसे युवा देश हैं, आत्मविश्वात से भरे हुए देश है, पूरे विश्व में, दुनिया के बड़े-बड़े मंचों पर, आज अगर किसी का डंका बज रहा है, तो नाम है हिंदुस्तान, वो नाम है भारत, ऐसे बें, देश के भीतर बैठी, और देश के बहार बैठी, भारत विरोधी शक्तियों का एक जूट होना स्वाबाविक है, ये शक्तियां, किसी भी तरह, भारत से विकास का एक कालखन, छिन लेना चाहती है, आज भारत का सामर्त अगर, फिर भुलंदी की तरफ जा रहा है, तो इसके पीछे, हमारी एक मजबूत नीव है, ये नीव हमारी समयधानिक संस्थाओं की है, हमारे constitutional institutions की है, इसलिए आज भारत को रोकने के लिए, हमारी इस नीव पर चोट की जा रही है, समयधानिक संस्थाओं पर प्रहार किया जा रहा है, उन्हें बज़नाम करने का भियान छड़ा जा रहा है, उनकी credibility, उनकी विश्वस लिजाँ खत्म करने की साजीज की जा रही है, जो लोग प्रश्चाचार में लिप्त है, उन पर जब एजन्सियां कारवाई करती हैं, तो एजन्सिय अपना हमला किया जा पा है, जब कौड कोई फैसला सुनाता है, तो कौड पर सवाल उठाये जाते हैं, ना एक प्रानाली पर हमले होते हैं, आप सब देख रहे हैं, कुछ दलोंने मिलकर, ब्रष्टाचारी बचाओ अभ्यान छेड़ा हुआ है, आज ब्रष्टाचार में लिप्त जितने भी चहरे हैं, वो सब एक साथ एक मंच पर आ रहे हैं, पूरा देश ये देख रहा है, देश समझ रहा है, साथियों, ब्रष्टाचार ने हमारे देश का बहुत नुक्षान किया है, दिमक के तरह देश को खोखला किया है ब्रष्टाचार ने, देश की जनता आज देख रही हैं, कि पहले की सरकारों ने किस तरह, की थी लेकिन पिछले नव साल में भाजपा सरकार ने ब्रस्टाचार के खिलाब जो अभ्यान चलाया उसने आज ब्रस्टाचार और ब्रस्टाचारियों दोनों की जड़े हिला दी है यह इस बात को प्रमाण है कि जब भाजपा आती है तो ब्रस्टाचार भागता है मैं आपको कुछ आंकड़े बदा चाहता वाट से प्रिवेंस अप मनी लॉडरी एक्ट यानि पी एम एले के तहट कॉंग्रेस की सरकार में यानि साल 2004 से 2014 के बीच पांच हजार करोड रुपे के आसपास की संपतिक जब तक ही गई थी पांच हजार करोड इसी एक के तहट पिछले नव वर्षों में भाजपा सरकार ने एक लाख दसजार करोड रुपे से ज़ादा की संपति जब तक ही है इस एक के तहट पहले के मुकामले दो गुने से जादा केस रेकोर्ड किये गए हैं और पंद्रा गुना जादा लोगों को गिरपतार किया गया है हमारे हाँ कुछ लोगों ने कॉंग्रेश सांसन के दोरान बैंकों को जम करके लूटा बैंकों का करीब बाइस हजार करोड रुपिय का नुक्सान करके ये लोग विदेश भाग गए आज भाजपा सरकार ने इन लोगों की करीब करीब बीस हजार करोड रुपिय की संपति जब तक करवा दी है प्रिवेंस अब करप्शन एक के तहट पिछले नव वर्सों में CBI ने लगबग पांच हजार के दर्ज किये हैं बीजेपी सरकार में ब्रस्टा चार के आरोपों से गिरे हुए सेंकड़ों बड़े अधिकारियों को समिधान दिखाया सरकार के नियम दिखाये और उनको जबरन रिटायर किया गया है घर भेज दिया गया है और उनके खिलाब कारवाई चलक की गई है साथियों आज़ादी के साथ दसकों में पहली बार ब्रस्टा चार पर इस तरह की चोट हो रही है पुरे देश की जनता आज ब्रस्टा चारियों पर हो रही कारिवाईशे खुश है आपकी यही जन करिए ना मैं जहां जाता हूं लोग यही कहते हैं मोदी जी रुकना बड़ आज हर देश वासी समझता है ब्रस्टा चार रुकेगा तभी देश आगे बड़ेगा और जब अब जब हम इतना सारा करेंगे तो कुछ लोग तो नाराज होंगे ही होंगे वो अपना गुसा भी निकालेंगे लेकिन इनके जूठो आरोपों से न देश जुकेगा न ब्रस्टा चार के बिरुत कारवाई थमने वाली साथियों आपको याद होगा कॉंग्रेस के नेता कभी कहा करते थे जनसंग के जमाने बे बड़े बड़े नेता कहते थे जनसंग को जड़ से उखाड कर फैक देगे ये उनके बड़े बड़े नेता भोलते थे जी और आज की कॉंग्रेस कहती है कि मोदी तेरी कभर खुदेगे जनसंग को मिटाने की भाजपा को मिटाने की अनेक बार साजी से हुई और ये तो वो लोग है जिन्होंने मुझे भी जलबे डालने के लिए क्या क्या जाल नहीं बिशाई लेकिन वो पूरी तरह नाकाम रहे और हम बचे हैं हम फले हैं फुले हैं तो जनता जनारदन के आशिरवाद से देश वाशों के प्यार से बड़े देश वाशों का अपार फ्रेम यही तो हमारी पुझी है यही हमें समर्शामर्फन देता है यही हमें शक्ति देता है देश वाशों के आगे से वाशे हम आगे बड़े हैं बड़ रहे हैं और बड़ते ही रहेंगे हम यहां से आगे बढ़ेंगे वो भी देश वाशों के विस्वाश से बढ़ने वाले हैं साथियों भाजपा यह वो पार्टी नहीं है जो अख़बारों से टीवी स्क्रीन की चमक से पैदा हुई हो यह भाजपा भाजपा ट्वीटर हैंडलों और यूटूब के चैनलों से पैदा नहीं हुई है यह भाजपा अपने कारकरताओं के त्याग तपस्या से बनी हुई है भाजपा जमीन पर कायम करके आगे बढ़ी है भाजपा गाओं में खेत खली आणों में गरीबों के साथ कंदा से कंदा मिलाकर तप करके आगे बढ़ी है कि मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं हरे मोदी जी अब सप्ता मिल गई दो दो बार प्धान मंत्री बन गए अभी भी क्यों इतना दोड़ते रहते हो क्यों भागते रहते हो अरे कभी दे मौज करो आराम करो लेकिन उन लोगों को पता नहीं है बीजेपी कायरकरता की नियती आराम करना बैठना मौज करना वो नहीं सकते भाज़पा के कायरकरता के लिए देश की आशाएं लोगों की आकांशाएं उनके सपने ही उसकी ड्राइमिंग फोर्स होती है इसी के लिए भाज़पा कायरकरता दिन रात दोड़ता है भागता है काम करता है रुकता नहीं है ठकता नहीं है जुकता भी नहीं है लेकिन साथ यो हमें याद रखना है हमारी ये लड़ाई आसान नहीं है भाजपा को डगर डगर पर ब्रस्टाचार से लड़ना है भाजपा को डगर डगर पर भाई भतिजावाद से लड़ना है भाजपा को डगर डगर पर संप्रदायवाद से लड़ना है भाजपा को डगर डगर पर जातिवाद से लड़ना है बाजबातों डगर डगर पर भारत विरोधी विदेशी ताकतों और उनके इको सिस्टेम से लड़ना है क्योंकि यही वो चिनोतिया है जिनोंने देश का बहुत बड़ा नुक्षान किया है बहुत समय तक नुक्षान किया है जाथियों बहुत सब्वाग्य से अनेकों के त्याग तपस्या से हमें आजहाती के अमरित काल में राष्ट की सेवा करने का राष्ट निर्मान करने का आउसर मिला है हम भारतियों ने मिलकर 2047 तक जब आजहाती के 100 साल मनाएंगे तब तक विक्सिद भारत का लक्ष रखा है आजहाती के अमरित महुत सब के लेकर आजहाती के 100 वर्थ तक देश की इस यात्रा में प्रतेग भाजबा कायर करता को जीत तोड महनत करनी ही करनी है हमारे कारकरताओं को लंबी पारी के लिए तयार करना चाहिए बल को बनाने में जिस तरह अनेक पीडियां खप गई उसी तरह देश को आगे बढ़ाने के लिए हमें भी अपनी पीडियों को खपाना होगा साथियों मैं आपको फरवरी दोजार अठारे में इसी कारेले में कही हुई अपनी एक बात को आज याद दिलाना चाहता हूँ दोजार अठारे में इसी भवन का लोकार पर करते हुए मैंने कहा था के कारेले हमारी कर्मभुमी है लेकिन भारत की सीमा ही हमारे कारियों की सीमा है हमें इस भवन से उर्जा लेकर संपूर्ण भारत की सीमा तो ही अपना कारेख्षेत्र बनाना है मुझे पिराविश्वास है आप सब इसी तपस्या के साथ देश के सपनों को साकार करते रहेंगे जो सपना हमने पहले देखा था उसे हम आज पूरा होता देख रहे हैं जो सपना हम आज देख रहे हैं वो भविश्य में पूरा होकर रहेगा इसी विश्वास के साथ आज के इस मंगल अवसर पर और नवरात्री के पावंत होरों के बीच मैं आप सब को देख वासियों को अनेक अनेश को कामनाई देता हूं बहुत भाषब धन्यवाद भारत माता के भारत माता के बंदे बात्रम बंदे बात्रम बंदे बात्रम बंदे बात्रम बंदेश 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 झाल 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 झाल